कि हैं लो स्टूडेंट कैसे हो आप सब उम्हेद करता हमां सब अच्छे ही होगे तो विल्कम तो मैं यूटूब चैनल और इन वन मिक्स एजुकेशन जहां पर आपको हर एक लेनर डियरीज के शोलिसंस मिले वाले हैं बेलकुल फ्री वह चाहिए क्लास सेवन्त का हो चाहिए संस्कृत ही का क्यों न हो आपको मिल जाएगा इसी वीडियो में आपको मिलने वाले हैं क्लास एट संस्कृत रूची राब का सेकेंड भाग है जिसमें कि आपको मिल जाएंगे सस्ट यानि कि छठा पाठ यानि कि ग्रीह सुन्या सूता बिना यानि कि घर सुना है एक बेट तो है तो इसम्हें के क्युचन देखने वाला नसे टिख क्लाव एट को चिप्टर नबर 6 है तो आई यह देख लेते हैं इसका लब स्ट लुने डिए इसमें फर्स्ट बोल रहा है असमीना पाठे मन कीम जानतम यानि की मैंने इस पाठे क्या सीखा ठीक है अब आप से एसे कोई पूछ देगा कि आप ने इस पार्ट को पढ़ लिया तो आप बोले के पढ़ा तो नहीं पर इसके लानरा क्यूचन कर रहा हूं क्योंकि वाली मिक् में मिल जाएगा आप पस लिप दोापको 99 मिल जाएंगगे लिखनेसे तो नहीं मिलेंगे आप जब इस nhất हर varit टॉपिक समझ जओगे स्वाव्य तो आप ल्हार गेंछे से अंगर आपको फट्रॉपिक नहीं है तो कहां से लिख होगे ठीक है तो चलिए देख लेते हैं तो असमीना पाठेता अग्यातवानम यत असमाभी कदापि ग्रिहपात ना करेत तब्यम यह चेप्टर है वो कहीं आप सब की जीवन से ही डिलेटेड है ठीक है मैं चाहूंगा आप इसे मतलब की सीरियस लेके ही मतलब की सोच ने ठीक है तो मैंने लिखा है यानि कि इसका मतलब तो यह हो कि मुझे इस पार्ट में मैंने इस पार्ट से क्या सीखा तो मैंने लिखा है मुझे इस पार्ट में मैंने इस पार्ट से यह सीखा कि हमें कभी भी ग्रिव पात नहीं कराना चाहिए तो चाहे कैसी ही तो मैंने क्या लिखा है देख लो आप त्रहां से किया लिख रहा है वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा सार देखना है तभी आपको अच्छे से दिख पाइगा फिर बोलोगे कि भाई या अच्छे से नहीं दिख रहा क्या करूं विडियो के क्वालिटी को बढ़ा देना वरना आपका आई के मात्रा में कट सकता है ठीक है तो मैंने लिखा है मुझे इस पार्ट में या कठिनाई या आई की राकेश अपनी पती को ग्रिह पात कराने के ल लिख दिया है दो लगए पर्टाक से लिए ना पभी पूछे पर्टाक से बताना ग्रीपात जब राकेश जो था वह अपनी पतनी ग्रिपात कराने के लिए बोल रहा था यानि की पात कराने के लिए बोला तो मतलब कि यही जो चीज थी वह कपी जज़ादा मुझे कठीन लगा एक तरीके से ठीक है पिर आता है हमारा अस्मीना पाठे मम कीम रोचतास्वम यानि कि मुझे इस पाठ में क्या रोचक लगा ठीक है तो आगे देख लेते क्या रोचक लगा है तो मम रोचक ग्यात यत सालीने प्रेमना ब्रात्या भज्य बैपाठी यत असमाविय ग्रेपात ना कर्त ब्यम इती यानि कि इसका मतलब आपका ये हुआ कि मुझे इस पाठ में ये रोचक लगा कि सालीनी ने अपनी भाया को प्यार समझाया कि हमें ग्रेपात नहीं कराना चाहिए यानि कि मुझे इस पार्ट में यह रूचक लगा कि जो सानली थी वो प्रीम से अपने ब्रातर ब्रिज्या ब्रातर व्रया यानि अपने भाई को प्यार से समझाती है तो ग्रीपात जो कराना है वो काफी गलत काम है आप इसे ना करें ठीक है यह गलत काम है ठीक है तो अगर आप कोई भी चीज़ को अगर प्यार से समझाते हैं तो वो समझ जाते हैं ठीक है जिसे कि अगर कोई भी लड़ाय हो गया अगर आप उसे प्यार से समझाते हैं तो वो समझ जाते हैं ठीक है तो यही वाली बात है मिलते हैं नेक्स वीडियो में और प्लीज अगर आपको जड़ा सा भी मेरा वीडियो हेल्पोस लगा हूँ तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के पास भी जादा से जादा से जादा सेयर करें ठीक है सो थैंक्स पूर वच्चिंग आईए मेवते हैं नेक्स वीडियो में चलते फिरते फिर कहीं न कहीं एक और वीडियो लेके आजाओंगा और क्या अभी सिस्टम पार्ट का लेका है अभी सेवन चैप्टर का भी लेके आओंगा डॉन्ट बठी